नमस्कार दोस्तों, मैं ऋषभ मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं policy planner के यूट्यूब चैनल पे। पिछले हफ्ते आप सब ने ढेरों मैसेजेस भेजे जिसमें आप चाह रहे थे कि travel insurance में कवर करूं। तो इस वीडियो में हम travel insurance के बारे में चर्चा करेंगे और उन बातों के बारे में भी बात मेंशन करेंगे जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए travel insurance किसी भी कंपनी का प्लान लेते वक्त। तो आप जल्दी से नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक पे जो मैंने policy planner website का लिंक दे रखा है उसको आप ओपन करें, या फिर आप गूगल पे भी policy planner टाइप करके हमारी website पे जा सकते हैं। अगर कोई भी दिक्कत होती है आपको तो फिर आप डिस्क्रिप्शन सेक्शन में Toll-Free No दे रखा है, मंडे टू सैटरडे 10 से 6 के बीच में आप हमसे कभी भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे मैंने ये website ओपन कर ली तो आप यहाँ पे देख सकते हैं website के होम पेज पे ही आपको जितने भी प्रकार के इंश्योरेंसेज हैं वो सब मेंशन्ड है। Bike, car, health, term, travel, सारे इंश्योरेंसेज। आप यहाँ travel insurance का ऊपर देखें तो यहाँ पे आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई दिक्कत होती है, अगर आपको लग रहा है कॉलिंग नहीं लग पा रहा है, कनेक्ट नहीं हो पा रहा, तो आप यहाँ, या आप जल्दी कनेक्ट करना चाहते हैं तो आप सीधा यहाँ Whatsapp पे क्लिक करें और अपने Whatsapp पे Whatsapp web का जो स्कैनिंग ऑप्शन होता है वो यहाँ पे स्कैन करके इस QR code को हमसे Whatsapp पे कनेक्ट कर सकते हैं। सिमिलरली आप यहाँ पे हमसे चैट बॉक्स में भी हमसे चैट करके अपने सवाल के जवाब पा सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको अलग से Whatsapp नंबर पे अगर कॉलिंग करनी है या बात करनी है तो हमने डिस्क्रिप्शन सेक्शन में Whatsapp नंबर भी मेंशन कर रखा है। तो जैसे कि आप policy planner की जब website पे आप जाएंगे तो आपको जितने भी प्रकार के इंश्योरेंसेज हैं उनमें से आपने ट्रैवल पे जब आप क्लिक करेंगे तो आप के सामने ये पेज बन के आ जाएगा। तो यहाँ पे आप मेंशन कर रहे हैं अपना जेंडर, trip सिंगल है या मल्टी है। मल्टी मतलब कि आप दो से ज़्यादा कंट्रीज़ में आप विज़िट करने वाले हैं या एक ही कंट्री में आपकी बहुत से सिटीज़ में मल्टीपल विजिट्स है, तो वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे चूज़ डेस्टिनेशन, आप कॉन्टिनेंट सेलेक्ट कीजिए, अदरवाइज़ वर्ल्ड वाइड का ऑप्शन है तो आप वर्ल्ड वाइड कंट्रीज चुन सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पे यूरोप चुन ले रहा हूँ। यहाँ पे आप नाम डाल दे रहे हैं अपना, मैं यहाँ पे अपना नाम डाल देता हूँ। देखिए ट्रैवल इंश्योरेंसेस के अनेक फ़ायदे हैं। सबसे अच्छी चीज़ ये कि आपका ये मोबाइल से लेके आपका लगेज तक सब इंश्योर्ड करके रखता है। कोई भी नुकसान हो, एग्जांपल आपको यूरोप जाना था तो आप की कनेक्टिंग फ्लाइट थी, समझ लीजिए दुबई से या किसी और कंट्री से होके जाना था। नाउ वो आपकी जो पहली फ़्लाइट थी वो डिले हो गई। डिले क्यों हो गई? बैड वेदर की वजह से या टेक्निकल डिफ़ॉल्ट की वजह से। तो आपने अपनी सेकेंड फ़्लाइट मिस कर दी। नाउ अगर आपका travel insurance है तो आपका जो सेकंड फ़्लाइट का जो टिकट निकलेगा वो आपको इंश्योरेंस कंपनी की तरफ से मिलेगा, यानी आपका कोई खर्चा नहीं होगा। तो है ना इतनी अच्छी बात। अब आप ट्रैवल डेट यहाँ पे सिलेक्ट करें और एंड डेट, यानी कब तक आप वहाँ पे स्टे करेंगे। तो मैंने जैसे डाल दिया यहाँ 21 नवंबर से लेके 20 दिसंबर तक, और यहाँ अप्लाई पे क्लिक कर दिया। अब ऐड traveller पे आप क्लिक करें तो आप इसमें traveller 1 कितने लोग जा रहे हैं, आपने कहा चलो 3 लोग जा रहे हैं। तो पहले आप traveller एज 1 का आपने एज डालोगे, traveller 2 का आप डालोगे यहाँ पे, और यहाँ पे ऐड क्लिक कर दोगे। अब आपने traveller 3 यहाँ पे ऐड किया। traveller 3 समझ लीजिए 5 साल का बच्चा है, तो आपने यहाँ पे ऐड करके आगे बढ़ गए। कवर अमाउंट आपने कितना लिया, डॉलर्स यहाँ पे दे रखा है $15,000, $25,000। $1 में 70 रुपये आते हैं, 70 के आसपास रुपीज़ आते हैं, आप चेक कर सकते हैं गूगल पे। तो चलिए मैंने ले लिया सबसे कम $15,000 वाला। यहाँ पे मैं पिन कोड डालूंगा, तो पिन कोड जो है पुणे शहर का एक एरिया है कोंडवा कॉलोनी, वो मैं उसका डाल दे रहा हूँ। मेडिकल आप चाह रहे हैं कि इंक्लूड हो या ना हो, नो या येस पे आप क्लिक कर सकते हैं। तो मैं कहूँगा आप येस पे करें, क्योंकि समझ लीजिएगा आपको आपका 10 दिन का trip था और आपके परिवार वाले बीमार पड़ गए या आप खुद बीमार पड़ गए और वो trip कट शॉर्ट करना पड़ गया, तो होटल्स के जितने भी रिफंड है वो आपको इंश्योरेंस कंपनी की तरफ से मिल जाएंगे, या फिर आपके हॉस्पिटलाइजेशन वहीं पे ही करना पड़ा और उसकी वजह से आपके खर्चे बढ़ गए, तो वो हॉस्पिटल का भी खर्चा इंश्योरेंस कंपनी ही देखेगी। नाउ अब यहाँ पे आपने जो जो डिटेल्स भरी थी वो यहाँ मेंशनड है। अब आपने यहाँ पे मेंशन आप करेंगे, देखिए आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से यहाँ पे कोई फिट नहीं बैठ रहा है, तो इसीलिए आपको अपना यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा। तो चलिए मैं यहाँ पे $35,000 कर दे रहा हूँ। देखिए आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से ही आपको कोट्स दिखाए जाएंगे। तो यहाँ पे आपको एक रेलीगेयर का दिखा रहा है, तो यहाँ ब्रोशर है, ब्रोशर में आप जाके सब डिटेल में आप पढ़ सकते हैं, या आप कंपनी के बारे में और प्लान के बारे में एक संक्षेप में चाहते हैं तो आप डिटेल में जाके क्लिक करके पढ़ सकते हैं। तो श्री राम का रेलीगेयर का है, तो चलिए मैं रेलीगेयर के बाय now option पे क्लिक करता हूँ, तो ये आपको सीधा बाय now पे लेके जाएगा। मैं बता दूँ कि आपको जितना का एक्चुअल प्लान की कॉस्टिंग है तो आपको policy planner से बाय करने पे भी उतनी ही कॉस्टिंग पड़ेगी। हम इस इसके लिए कोई भी आपसे अधिकांश या एक्स्ट्रा चार्ज नहीं करते हैं, ये 0% चार्ज सर्विस है। तो अब आप ये रेलिगेयर का ये जो प्लान आप परचेज़ करना चाहते हो, आप इसमें अपने डिटेल्स भर दें। यहाँ पे आप अपना ईमेल आईडी, अपना जेंडर, अपना मैरिटल स्टेटस, अपना बर्थ डेट और जो भी आप डिटेल्स डाल दें आप प्लीज़ सही सही डालें, वरना क्लेम करने में आपको दिक्कत हो सकती है। और ये डिटेल्स एक बार आप भर देते हैं तो दोबारा इसमें चेंजेस कराने में भी आपको दिक्कतें आ सकती हैं। अब यहाँ पे आप नेक्स्ट पे क्लिक करें। देखिए, आप अपना पासपोर्ट नंबर वगैरह सब आप मेंशन कर दें। आप अपने साथ कॉपी रखिए जब आप परचेज़ करें, ताकि आपको एक ही बार में सब चीज़ें डिटेल्स भर के आप जल्दी से बाय कर लें। अब यहाँ पे इंश्योर्ड मेंबर्स हैं, तो यानी आपने पहले अपना अपना नाम भर दिया था, अब आप अपनी वाइफ यानी अपनी स्पाउस का यानी आपके हस्बैंड या फिर वाइफ का डिटेल भरेंगे। यहाँ पे आप स्पाउस पे क्लिक करें। अब आप चाइल्ड का भी नाम यहाँ भर दें।
अब यहाँ पे अगर आप नॉमिनी में डालना चाहते हो तो जैसे आप किसी को भी नॉमिनी में डाल सकते हैं। यहाँ पे इसके साथ आपका रिलेशन क्या है वो डाल दें, उनका बर्थ डेट डाल दें, यहाँ पे आपका एड्रेस वगैरह डाल दें। इसी एड्रेस पे आपका कॉपी आ जाएगा इंश्योरेंस का जो आप परचेज़ कर रहे हो। यहाँ पे पर्पस ऑफ विजिट, holiday है या बिजनेस, वो सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे आप अपना प्री एग्जिस्टिंग डिजीजेज है कि नहीं, ये सब चीज़ें आप प्लीज़ सही सही मेंशन कीजिए। अगर नहीं करेंगे तो क्लेम मिलते वक्त आपको बहुत दिक्कतें हो सकती हैं, ये क्लेम मिलेगा ही नहीं। और कुछ फैक्टर्स मैं आपको बताते चला जाता हूँ वीडियो के साथ साथ जैसे जैसे ये आगे बढ़ रहा है, वो ये कि आप कुछ चीज़ों का आप ज़रूर ध्यान दें कि लगेज आपका, हैंडबैग, ये सब चीज़ें सब कवर्ड होता है। अगर ये सब नुकसान होता है, अगर खो जाता है आपका टूर के दौरान तो आपको वो सब मिल जाएगा। प्री एग्जिस्टिंग डिजीजेस कभी नहीं है कवर की जाती हैं। अगर आप किसी फॉरेन कंट्री में, बहुत सारे कंट्रीज़ में जा रहे हैं तो बहुत से कंट्रीज़ में तो आपको travel insurance लेना अनिवार्य होता है, तो आप वो ज़रूर परचेज़ करें। देखिए डिटेल्स अब आपको सब आगे आ चुकी हैं। अब बस आपको यहाँ पे टोटल पेबल अमाउंट 270767 पोर्टल वाले पेज पे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे credit card, debit card, Google Pay, net banking, UPI सारे ऑप्शंस आपको अवेलेबल हैं। यहाँ तक कि EMI का भी ऑप्शन है। आप इनमें से कोई भी ऑप्शन जो आपको सही लगता है अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से सिलेक्ट कर लें। जैसे एग्जांपल मैं यहाँ डेबिट कार्ड कर रहा हूँ तो यहाँ पे मैं SBI का मास्टो या अदर मास्टो कार्ड्स पे क्लिक करके आगे पेमेंट के ऊपर बढ़ जाऊँगा। यहाँ पे कार्ड नंबर, CVV number, ये आप डिटेल्स खुद भर सकते हैं। ये पेमेंट बहुत ही ईजी है, जैसे आप बाकी ऑनलाइन पोर्टल जैसे जोमेटो या अमेज़ॉन पे करते हैं ठीक वैसे इस पे करना है। और जैसा वीडियो की शुरुआत में मैंने बताया, 2 मिनट के अंदर आपको आपके मेल आईडी पे एक सॉफ्ट कॉपी आ जाएगी, जिसका आप प्रिंट लेके आप उसको यूज़ कर सकते हैं। अब इसी के साथ हम वीडियो के अंत में आ गए हैं। आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को अगर आपने अभी तक नहीं किया है। अपने फैमिली WhatsApp group पे आप ये वीडियो ज़रूर शेयर करें, अगर कोई travel insurance लेना चाहता है तो उसके लिए ये हेल्प मिल जाएगी। इसके अलावा यहाँ पे आप बेल आइकन जो देख पा रहे हैं हमारी इस यूट्यूब चैनल पे, आप इसको ज़रूर इस पर क्लिक कर दें। इससे आप हमारे अगले जितने भी ज़रूरी वीडियोज़ होंगे आप वो मिस नहीं करेंगे, आपको नोटिफिकेशन अपने आप आ जाएगी। इसके अलावा हमारे यूट्यूब पे करीबन 100 से भी ज़्यादा वीडियोज़ हैं, आप इसको नीचे जाके आप देख सकते हैं अपने जिस भी टॉपिक पे आपको नॉलेज चाहिए। और कोई भी दिक्कत हो आप नीचे जाइए वीडियो के पे और कमेंट सेक्शन पे मेंशन कीजिए, हमारी टीम आपको वहीं पे रिप्लाई करेगी। इसी के साथ मैं ऋषभ मिश्रा आप सबसे विदा लेना चाहूँगा। खुश रहें, इंश्योर्ड रहें।